चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दोस्तों का LAyer3Education में। देखिए हम लोग आपका COMPOUND INTEREST वाला चैप्टर पढ़ रहे थे, चक्रवृद्धि ब्याज वाला। कल हम लोगों ने बेसिक क्वेश्चन किए थे, है ना, 20 क्वेश्चन हम लोगों ने कल की क्लास कर लिए थे। आज हम लोग आगे के क्वेश्चन यहाँ पर करने वाले हैं। ये जो आपकी एग्जाम आने वाली है MPTET वर्ग 2 मुख्य परीक्षा यानी कि चयन परीक्षा, उसके लिए मेंस के लिए हम लोग COMPOUND INTEREST यहाँ पर पढ़ रहे हैं। इससे पहले कल की क्लास में क्लास नंबर 1 आप लोगों ने देखी होगी, जिनने नहीं देखी है वो देख लीजिएगा, क्योंकि इसके 20 क्वेश्चन हम लोगों ने उस क्लास में कर लिए हैं। तो आज जो हम लोग क्वेश्चन करेंगे वो क्वेश्चन नंबर 21 से स्टार्ट करेंगे। तो जितने भी दोस्त देख रहे हैं बिल्कुल आपको पहले वाली क्लास भी देख लेनी है, ठीक है। चलिए, तो ये सारे क्वेश्चन हमने कल की क्लास में देख लिए थे। क्वेश्चन नंबर 20 तक, यहाँ तक हम लोगों ने कल तक कर लिए थे, ठीक है। पहला क्वेश्चन आज का आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर 21। पढ़िएगा ध्यान से, करने की कोशिश करिएगा। क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है 2500 रुपए की धनराशि पर 4% वार्षिक दर से 2 वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा। यानी कि 2500 रुपये पे 4% की रेट से 2 साल तक चक्रवृद्धि ब्याज भी निकालना है, साधारण ब्याज भी निकालना है और उसका अंतर देखना है क्या होगा। 40 रुपये होगा, 45 रुपये होगा, 14 रुपये होगा या 4 रुपये होगा, ठीक है। सॉल्व करना, क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, ठीक है। Good evening sir ji, good evening, good evening, नमस्कार, ठीक है। चलिए, है ना, देखो बड़ा आसान है। सबसे पहले तो साधारण ब्याज निकाल लेते हैं कि 2500 रुपये पर 4% की रेट से यहाँ पर 2 साल का साधारण ब्याज कितना होगा, 100 100 खत्म, 25 चौक 100 इंटू दो, 200 रुपये आ रहा है। और चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें तो 2 साल का चक्रवृद्धि ब्याज 2 1 से 2500 का 4% कितना होगा, 25 चौक 100, 100 का 4% कितना होगा, 4, तो ये हो गया 200, ये हो गया 4, तो यहाँ पर आपका चक्रवृद्धि ब्याज बन रहा है 204, साधारण ब्याज बन रहा है 200। कितना अंतर है, 4 रुपए का, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो आप लोगों का बन रहा है वो बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। क्लियर है क्या यहाँ तक? चलिए, उम्मीद करता हूँ बात समझ में आई होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से पहले वर्ष के अंत में 650 रुपये और दूसरे वर्ष के अंत में 676 रुपये हो जाती है, तो वह धनराशि क्या होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। 600 रुपये, 540 रुपये, 625 रुपये या 560 रुपये। चलिए करिएगा कोशिश, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। करते चलना है, आंसर लाना है, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। चेक करिएगा सभी दोस्त।
पहले साल के अंत में 650। तो ये ध्यान देना है कि ये जो 650 रुपये है ना, ये मिश्र धन है, है ना, ये ध्यान देना है कि 650 रुपये क्या है, मिश्र धन है। फिर 650 से 676 हो गए हैं। पहले आपकी रेट निकलेगी, यानी कि किस रेट से ब्याज लग रहा है, फिर वो रेट मूलधन में जोड़ करके 650 के नीचे रखेंगे तो आंसर आपका बन जाएगा। जैसे समझने की कोशिश करते हैं कि पहले साल के अंत में, पहले साल के अंत में आपकी धनराशि हो रही थी 650, ठीक है, लेकिन दूसरे साल के अंत में वो धनराशि छः सौ छिहत्तर रुपये हो जाती है। तो कितनी बढ़ रही है? तो ये धनराशि 650 से 676 हो रही है, मतलब 26 रुपये बढ़ रही है। कितने रुपए बढ़ रही है? 26 रुपये। किस पर बढ़ रही है? 650 पर। कितना परसेंट है ये? तो गुणा 100 का करेंगे तो यहाँ से परसेंटेज आ जाएगा कि किस परसेंट से ब्याज लग रहा है। तो 13 से करें तो 13 दूना 26, 13 से करें तेरह पंच पैंसठ पचास, पचास का डबल करेंगे 100, तो दो दूनी चार परसेंट के हिसाब से ब्याज लग रहा है। अब पहले साल के अंत में 650 हो जाती है धनराशि, तो आप खुद समझने की कोशिश करो कि अगर मैं 100 रुपए की चीज़ पे चार परसेंट का ब्याज, 100 रुपए पे चार परसेंट का ब्याज लगाऊंगा तो मिश्रधन मेरा 104 बन जाएगा एक साल के अंत में, और उसका एक साल के अंत में 650 बन रहा है, तो 650 जो है वो मेरे लिए किसके बराबर है? 104 के। गुणा किसका करूंगा मैं? 100 का करूंगा। बस यहां से आप सॉल्व करेंगे, तेरह से करेंगे तेरह पंच पैंसठ पचास, तेरह से करेंगे तेरह आठ एक सौ चार, चार दूनी आठ, चार से करेंगे तो पच्चीस, दो से करेंगे तो पच्चीस, पच्चीस इंटू पच्चीस छः सौ पच्चीस। तो इसका सही जवाब जो आप लोगों का बनेगा वो बनेगा 625। बोलो क्लियर है क्या? इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हैं, बड़ा ही इजी है, आसान है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 23 पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने ये रहा, लिखा हुआ है अर्धवार्षिक रूप से संयोजित। अर्धवार्षिक रूप से संयोजित में क्या होता है, देखो ध्यान देने की बात है कि अर्धवार्षिक रूप से जब भी संयोजित होगा तो ब्याज आपको दो बार गिनना पड़ेगा एक साल में। अर्धवार्षिक का मतलब होता है साल के आधे में आपको एक बार ब्याज गिनना है, फिर साल खत्म होने पे गिनना है। ब्याज दो बार गिन रहे हैं इसलिए रेट को आधी करते हैं, समय को दुगना करते हैं। जब भी अर्धवार्षिक होगा रेट आधी हो जाएगी, समय जो एक वर्ष है वो दो गुना हो जाएगा बस। और एक वर्ष के अंत में 7,803 वो धनराशि हो जाती है, तो वह धनराशि क्या होगी? 7,000, 7,200, 7,500, 7,700। करना जरा क्या आंसर आपका बन जाएगा, ठीक है। चलो, तो इसने ये जो 7,803 रुपये दे रखे हैं ये मिश्र धन दे रखा है एक साल के बाद का। तो देखो यहाँ पे करना क्या होगा, समझने की कोशिश करना। अगर मैं अर्धवार्षिक की बात जैसे ही करता हूँ तो मुझे ये समझ में आ जाना चाहिए कि जो वार्षिक रेट है उसको मैं आधी कर दूंगा, यानी कि चार परसेंट की जगह मेरी रेट जो है दो परसेंट हो जाएगी, और जो समय एक वर्ष है वो समय मैं दो ले लूँगा क्योंकि दो बार ब्याज की गणना होगी। तो जैसे मैं अगर मूलधन सौ रुपये मानता हूँ, सौ रुपये अगर मानता हूँ और दो परसेंट की रेट से ब्याज लगाता हूँ तो दो साल तक ब्याज लगाऊँ तो सौ का दो परसेंट दो होगा, दो का दो परसेंट कितना होगा?
दो का दो परसेंट जीरो पॉइंट फोर होता है क्या, दो दूनी चार बटे सौ, चार बटे सौ यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फोर होगा, पॉइंट जीरो फोर होगा। तो दो दूनी चार और ये पॉइंट जीरो फोर यानी कि ब्याज बनेगा फोर पॉइंट जीरो फोर, ठीक। और मूलधन कितना है सौ, तो सौ की चीज़ पे फोर पॉइंट जीरो फोर का ब्याज लगाओ तो एक सौ चार पॉइंट जीरो चार बनेगा। और उसका मिश्रधन कितना है सात हज़ार आठ सौ तीन जो है उसका मिश्रधन है, हमारा मिश्रधन है एक सौ चार पॉइंट जीरो चार। और गुणा किसका करेंगे, आपसे वो धनराशि पूछी है इसलिए गुणा किसका कर देंगे, सौ का कर देंगे। बस यहाँ से आप पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो लग जाएंगे। और कहीं से कट रहा है, चार से कट रहा है कि ये चार से करेंगे तो चार दूनी आठ, दो बचा, चार चौक सोलह, चार बचा, नहीं चार से करेंगे चार दूनी आठ, दो बचा, चार चौक सोलह, फिर चार बचा, चार चौक सोलह नहीं, चार दूनी आठ के बाद यहाँ पर चार दूनी आठ, दो बचेगा, चार पंजे बीस हो जाएगा ना, पच्चीस सौ आ रहा है चार से, चार से इसको काटे तो चार दूनी आठ, फिर दो बचा, चार संग चौबीस, फिर जीरो, चार एकम चार। अब छब्बीस सौ एक से ध्यान देना अठहत्तर सौ तीन तीन बार में कट जाएगा, पच्चीस तिया पिचहत्तर सौ, इसका सही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो आप लोगों का बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। क्लियर है क्या? इस तरीके से आप लोगों को करना है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ एक और चीज़ कि यहाँ पर आपको अर्धवार्षिक वाला एक क्वेश्चन और करना है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर कहा कि भैया <clears throat> सोलह हज़ार रुपये पर, सोलह हज़ार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक दर से, सोलह हज़ार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक दर से डेढ़ वर्ष का, डेढ़ वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज जो है वो अर्धवार्षिक रूप से देय हो, ब्याज जो है वो अर्धवार्षिक रूप से देय हो तो ब्याज कितना होगा, ठीक है, ठीक है, बताना जरा क्या आंसर इसका बनेगा, है ना। दस सेकंड का समय। अभी आपको समझ में आया अर्धवार्षिक से कैसे करना है, है ना। ये तो बात हो गई अर्धवार्षिक की। त्रैमासिक वाला भी मैं बता देता हूँ यहीं पे अभी, ठीक है। त्रैमासिक वाला भी समझ लेते हैं कि त्रैमासिक वाला कैसे हम लोग करेंगे, ठीक है। चलिए, तो समझ में आ गया है। अर्धवार्षिक जब भी होगा तो दो चीज़ें होंगी, अर्धवार्षिक जब भी होगा तो दो चीज़ें होंगी कि रेट जो होगी वो डिवाइड बाय टू होगी, है ना, दो से भाग लगेगा रेट में, और जो टाइम होगा वो इंटू टू होगा, ठीक। तो यहाँ से वही करेंगे हम, रेट आधी करेंगे यानी कि दस परसेंट कर देंगे, इस समय इसका दुगना यानी कि तीन वर्ष कर देंगे। तो क्वेश्चन नया बन गया आपका थ्री थ्री वन के हिसाब से आप ब्याज लगाएंगे क्योंकि तीन बार लगाएंगे। सोलह हज़ार का दस परसेंट यानी कि सोलह सौ, सोलह सौ का दस परसेंट एक सौ साठ, एक सौ साठ का दस परसेंट सोलह, बस हो गया काम। सोलह से करेंगे सोलह अड़तालीस, चार हज़ार आठ सौ, फिर एक सौ सोलह अड़तालीस चार सौ अस्सी और सोलह एकम सोलह, तो छः का छः आठ और एक नौ, आठ चार भाग दो, अस्सी लगा एक, तो पाँच हज़ार दो सौ छियानवे रुपये इसका ब्याज बन जाएगा। ये आपका इस तरीके से बनेगा। एक और चीज़ ध्यान देना कि जब भी ब्याज त्रैमासिक रूप से संयोजित हो, त्रैमासिक त्रैमासिक रूप से अगर संयोजित हो तो ध्यान देना रेट आपकी चार से डिवाइड होगी, रेट आपकी चार से डिवाइड होगी और जो समय है उसमें चार का गुणा होगा, ठीक है, ये आप ध्यान रख लेना। जैसे एक क्वेश्चन भी कर लो चाहो तो, है ना, जैसे मान लो <clears throat> मैंने यहाँ पर लिखा, मान लो यहाँ पर लिखा बीस हज़ार रुपये पर, बीस हज़ार रुपये पर बीस परसेंट वार्षिक दर से नौ महीने का, नौ महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, नौ महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज त्रैमासिक रूप से संयोजित हो, यदि ब्याज त्रैमासिक रूप से संयोजित हो। करना जरा कोशिश, ठीक है, यदि ब्याज जो है त्रैमासिक रूप से संयोजित हो तो फिर कैसे होगा, तो ये आप लोग ध्यान लगाना कैसे करेंगे, ठीक है, है ना। तो अब आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि बीस परसेंट को कैसे डिवाइड करेंगे, त्रैमासिक जैसे ही देखा चार से डिवाइड करना है, समय भी चार गुना करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझो, यहाँ पर आप समझो कि अगर रेट को चार से डिवाइड करेंगे तो पाँच परसेंट की रेट हो जाएगी, इसको चार गुना करेंगे तो छत्तीस महीने, छत्तीस महीने को आप एक तरीके से क्या कह सकते हैं, तीन साल कह सकते हैं। तो तीन साल मतलब थ्री थ्री वन लगेगा, है ना, बस। और बीस हज़ार का पाँच परसेंट, तो बीस हज़ार का दस परसेंट दो हज़ार होता है, तो पाँच परसेंट एक हज़ार होगा। एक हज़ार का दस परसेंट सौ, तो पाँच परसेंट पचास, पचास का दस परसेंट पाँच, तो ये ढाई हो जाएगा, ठीक है, बस हो गया। ये तीन हज़ार, ये डेढ़ सौ और ये दो दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार एक सौ बावन पॉइंट पाँच, ठीक है। तो इसका सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा तीन हज़ार एक सौ बावन पॉइंट पाँच बनेगा। क्लियर है यहाँ तक? ऐसे करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। आ, इसके अलावा आप लोग सारे चैप्टर अगर पढ़ना चाहते हैं तो जितने भी दोस्त देख रहे हैं वो ट्रिपल नाइन में अभी पूरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग दो मेंस के लिए। कोर्स कहाँ मिलेगा? LAyer3Education App आप डाउनलोड करना है ना, ये आप ऐप आप डाउनलोड करना मोबाइल में, आपको कोर्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे नज़र डालना और करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कह रहा है कि किसी राशि का दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ बत्तीस रुपये है, यदि ब्याज की वार्षिक दर दस परसेंट हो तो मूलधन क्या होगा, ये आपको बताना है। दूसरा वर्ष बोला है, दो वर्ष नहीं बोला है, दूसरा वर्ष, ध्यान देना, ठीक है, दूसरे वर्ष का।
ठीक है, है ना, दूसरे वर्ष बोला है, ठीक। क्या आंसर इसका बन जाएगा? देखो दो साल तक ब्याज कैसे लगाते हैं अलग अलग, तो देखो दो साल का ब्याज तो अपने को पता है टू वन से लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे दो साल का अलग अलग लगाना पड़ेगा, है ना। जैसे अगर मूलधन नहीं पता है तो मैं सौ रुपये मानता हूँ, मैं पहले साल ब्याज लगाता हूँ, दूसरे साल ब्याज लगाता हूँ। पहले साल सौ का दस परसेंट दस लगेगा, ठीक, दूसरे साल भी सौ का दस परसेंट दस लगेगा। लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, ब्याज पे भी ब्याज लगता है। जैसे ये जो दस रुपए है, इस दस रुपए पर भी दस परसेंट लगेगा, तो दस का दस परसेंट कितना होता है, एक। तो यहाँ पर पहले साल तो मेरा ब्याज दस रुपए है, लेकिन दूसरे साल मेरा ब्याज ग्यारह रुपए है, और उसने ये जो एक सौ बत्तीस रुपये बोले हैं, ये एक सौ बत्तीस रुपये दूसरे साल का ब्याज है। तो ये एक सौ बत्तीस रुपये इन दोनों में से किसके बराबर हुए, इस ग्यारह के बराबर हुए। और आपसे मूलधन पूछा है तो गुणा किसका करेंगे आप, सौ का करेंगे। तो ग्यारह से करेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, दो बचा ग्यारह दूना बाईस, तो यहाँ पर मूलधन आपका क्या आ जाएगा, बारह सौ रुपये आ जाएगा। बोलो क्लियर है क्या? इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं, क्लियर है? ठीक है, ऐसे करना है, ठीक है। चलो जैसे मान लो, जैसे मान लो एक क्वेश्चन और मैं देता हूँ यहीं पे, इसी इसी टाइप का एक क्वेश्चन और करते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर ये जो चक्रवृद्धि ब्याज है दूसरे साल का, वो यहाँ पर मान लीजिए मैंने दिया, <clears throat> यहाँ पर मान लो मैंने दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज दिया पंद्रह सौ पिचहत्तर रुपये, है ना, पंद्रह सौ पिचहत्तर रुपये दिया, है ना। और ये जो रेट है दस परसेंट, इसकी जगह मैंने रेट आपको दे दी पाँच परसेंट। तो अब आप बताना मूलधन आपका क्या हो जाएगा, ठीक है। अब आपका मूलधन क्या हो जाएगा ये आप लोग कोशिश करना, है ना। सेम टू सेम क्वेश्चन मैंने दिया है, बस आपको डिजिट चेंज करके दे दी है ताकि एक क्वेश्चन की ओर आपकी साथ ही साथ में प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। मैंने क्या किया, किसी राशि का दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज पंद्रह सौ पिचहत्तर रुपये है और रेट आपकी पाँच परसेंट है, तो आपको बताना है कि मूलधन कितने रुपए हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोग सॉल्व करिएगा, क्या आंसर आपका बन रहा है, ठीक है। कर लिया होगा आप लोगों ने। बात करें पहले साल की, दूसरे साल की, मूलधन नहीं पता है, सौ रुपये मान लो, सौ का पाँच परसेंट पाँच, सौ का पाँच परसेंट पाँच, लेकिन अगले साल पाँच का पाँच परसेंट यानी कि पॉइंट पच्चीस, दूसरे साल का लगेगा पाँच पॉइंट पच्चीस। तो यहाँ पर ये पंद्रह सौ पिचहत्तर किसके बराबर है, पाँच पॉइंट पच्चीस के, और गुणा आपको करना है सौ, पॉइंट हटेगा यहाँ जीरो, ये तीन बार में कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, पच्चीस तिया तीन बार, और तीन गुणी दस हज़ार, तो तीस हज़ार आपका क्या आ जाएगा, मूलधन आ जाएगा। बोलो क्लियर हो रहा है क्या? ऐसे आप लोगों को करना है। इस तरीके का क्वेश्चन अगर आता है तो इस तरीके से आपको डील करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 25 पे आप लोग नजर डालना, करने की कोशिश करना। अभी जैसा सीखा है वैसा ही क्वेश्चन है ये, करना जरा कोशिश।
लिखा हुआ है, यदि किसी मूल राशि पर पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर पर दूसरे वर्ष का चार सौ बीस रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है तो मूल राशि क्या है? दूसरे वर्ष मिलता है चार सौ बीस का, दो वर्ष का मिल जाए वो अलग है, दूसरे वर्ष मिल जाए वो अलग है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है तो मूल राशि कितनी होगी? सात हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार या छः हज़ार। कोशिश करना आंसर लाना, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, चेक करना सारे दोस्त, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा। दूसरे साल अभी पाँच परसेंट के हिसाब से अगर मैं सौ रुपये पर सौ रुपये पर आ, पहले साल दूसरे साल ब्याज लगाऊं तो पहले साल पाँच परसेंट का पाँच रुपये, दूसरे साल भी पाँच परसेंट का पाँच, लेकिन दूसरे साल पाँच का भी पाँच परसेंट यानी पॉइंट पच्चीस रुपये और लगेगा तो पाँच पॉइंट पच्चीस लग जाएगा। तो ये जो चार सौ बीस है ना, ये बराबर रहेगा पाँच पॉइंट पच्चीस के, और मूलधन अगर आपको चाहिए तो गुणा किसका करेंगे आप, सौ का करेंगे। पॉइंट हटाएंगे यहाँ से दो जीरो, पच्चीस से करेंगे पच्चीस चौक सौ, चार सौ पच्चीस से करेंगे पच्चीस दूना पचास, पच्चीस एकम पच्चीस, इक्कीस से काटेंगे इक्कीस दूना बयालीस यानी बीस, बीस इंटू दो चौक आठ और तीन जीरो, तो आठ हज़ार इसका बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। क्लियर है क्या? तो आपको ये अलग अलग ब्याज निकालना भी आना चाहिए, पहले साल का अलग निकाल लो, दूसरे साल का अलग निकाल लो, तीसरे साल का अलग निकाल लो, वैसे निकालना भी आना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट एक ही रेट हो और ऐसे दिया हो तो दो साल का एक साथ निकाल सकते हैं, लेकिन दूसरे वर्ष का दे रखा हो तब आपको अलग निकालना पड़ेगा। जैसे एक क्वेश्चन और लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने यहीं पर आपको बोला कि दो हज़ार रुपये पर दो हज़ार रुपये पर चक्रवृद्धि ब्याज लगाना है, लेकिन पहले साल जो रेट रहेगी वो रहेगी चार परसेंट और दूसरे साल जो रेट रहेगी वो रहेगी तीन परसेंट। तो आपको बताना है कि कुल दो साल का ब्याज कितना होगा, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। दो हज़ार रुपये पे चक्रवृद्धि ब्याज लगाना है, पहले साल रेट है चार परसेंट, दूसरे साल है तीन परसेंट, तो आपको बताना है कि दोनों साल में जो ब्याज लगेगा वो कितने रुपए होगा, ये आप आंसर करिएगा। अगर आप कॉपी पेन लेकर के बैठे हैं तो आप आंसर करेंगे, वरना आप वेट करेंगे, है ना, दस बीस सेकंड के कोई जवाब दे दे, फिर उस आदमी जो खड़ा है वो समझाएगा ही सही, ठीक है। आपके मन में भी चल रहा होगा ये आदमी खड़ा है, ये अभी जैसे टाइम ख़त्म होगा ये बताएगा ही सही, नहीं जो लोग बाद में देख रहे हैं वो तो आगे बढ़ा के देखेंगे ही सही, है ना। और उससे एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनेंगे नहीं, क्वेश्चन आप जब खुद करने लग जाएंगे तब क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो ध्यान देना यहाँ पर कि हम कैसे करेंगे इसको। तो यहाँ पर समझने की कोशिश करना कि हम पहले साल जो ब्याज लगाएंगे वो दो हज़ार का चार परसेंट होगा और दूसरे साल जो ब्याज लगाएंगे वो दो हज़ार का तीन परसेंट होगा। तो दो हज़ार का चार परसेंट कितना होगा, बीस चौक अस्सी रुपये, और दूसरे साल बीस तिया साठ रुपये। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखना है कि चक्रवृद्धि ब्याज में इस ब्याज पर भी ब्याज लगता है, यानी कि इस अस्सी पर भी ब्याज लगेगा। कितना लगेगा? अस्सी पे तीन परसेंट, क्योंकि दूसरे साल जो भी ब्याज लगेगा वो तीन परसेंट के हिसाब से लगेगा। तो दूसरे साल हम इस पे ब्याज लगा रहे हैं अस्सी पे, तो अस्सी का कितना लगेगा? तीन परसेंट, क्योंकि यहाँ पर चार परसेंट की रेट है और इस साल तीन परसेंट की रेट है। तो अस्सी का तीन परसेंट और निकाल करके यहाँ आप जोड़ देंगे, तो अस्सी का तीन परसेंट कितना होता है?
अस्सी तिया दो सौ चालीस, दो सौ चालीस बटे सौ, यानी कि सौ जीरो जीरो खत्म, दस का पॉइंट लग जाएगा तो टू पॉइंट फोर और लगेगा। तो पहले साल तो अस्सी रुपये ब्याज है, दूसरे साल आपका बासठ पॉइंट चार है, टोटल जोड़े तो आठ छः चौदह यानी कि एक सौ बयालीस पॉइंट चार रुपये आपका चक्रवृद्धि ब्याज होगा। क्लियर है क्या? उम्मीद करता हूं आप लोगों को बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी कभी आ जाए तो आपको ऐसे डील करना है उनसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप लोग लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 26 पे नजर डालिएगा और करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है कि 5% की वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पे आठ सौ रुपये कितने साल में आठ सौ बयासी हो जाएंगे? कितने साल में हो जाएंगे भाई? एक साल, एक साल में तो आप पाँच परसेंट लगेगा, चालीस रुपये ही लगेगा, तो चालीस और लगाना है तो दो साल और लगेंगे, तो दो साल में हो जाएगा क्या? और क्या, आठ सौ का दस परसेंट अस्सी, तो चालीस, चालीस का डबल चालीस का पाँच परसेंट दो, हाँ ठीक है, तो दो वर्ष इसका सही जवाब हो जाएगा। बड़ा आसान है ये तो, सिंपल है, आप लोग कर लेंगे, क्योंकि आठ सौ से आपको आठ सौ बयासी करना है तो कुल बयासी रुपये का ब्याज लगना चाहिए। तो अगर मैं दो साल तक ब्याज लगाता हूँ तो आठ सौ का पाँच परसेंट कितना होता है चालीस, चालीस का पाँच परसेंट कितना होता है दो, तो चालीस दूना अस्सी और दो यानी कि बयासी रुपये लग रहा है, मतलब दो साल इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे नज़र डालना, करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या कह रहा है, किसी राशि पर तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज दो सौ पच्चीस है, उसी राशि पर उसी अवधि के लिए, मतलब उतने ही साल, उसी उसी राशि पर उसी अवधि के लिए दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ तिरपन है, उसी राशि पर उसी दर से होगा, उसी दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ तिरपन है, तो निवेश किया गया मूलधन कितने रुपए होगा? तीन हज़ार रुपये, अठारह सौ पचहत्तर रुपये, पंद्रह सौ रुपये या बाईस सौ पचास रुपये। कोशिश करिएगा सभी दोस्त, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ध्यान दीजिएगा, आंसर लाइएगा सभी दोस्त। ठीक है, इसमें यह ध्यान रखना है कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में क्या रिलेशन होता है। ठीक है, चलो देखना, यहाँ पर तीन साल का साधारण ब्याज दे रखा है, एस I दे रखा है, सी आई दे रखा है। तीन साल का साधारण ब्याज 225 है, जबकि दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ तिरपन रुपये है। एक चीज ध्यान रखना कि साधारण ब्याज हर साल बराबर लगता है, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, तीनों साल बराबर लगता है। तो इसको तीन साल में अगर बांटे 225 को, तो पिचहत्तर रुपये हर साल लगे होंगे, पिचहत्तर रुपये यहाँ भी, पिचहत्तर यहाँ भी, पिचहत्तर यहाँ भी। और एक और चीज़ कि चक्रवृद्धि ब्याज में भी पहले साल और दूसरे पहले साल साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है, तो ये पिचहत्तर लगा होगा तो ये भी पिचहत्तर लगा होगा, और ये एक सौ तिरपन हो गया तो ये अठहत्तर लगा होगा दूसरे साल, तब जाकर के एक सौ तिरपन हुआ है। और पिचहत्तर से अठहत्तर हुआ है यानी कि तीन रुपये ब्याज पे ब्याज लगा होगा। इस पिचहत्तर रुपये पे तीन रुपये का ब्याज लगा तो कितना परसेंट है वो आप निकाल लो।
पच्चीस चौक सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, तीन से तीन खत्म, तो रेट कितनी आ रही है, चार परसेंट की रेट से ब्याज लग रहा है। मूलधन अगर निकालना है तो ये देखो एक साल का ब्याज पिचहत्तर रुपये है, तो पिचहत्तर रुपये अगर एक साल का ब्याज है और एक साल की रेट चार परसेंट है तो पिचहत्तर चार के बराबर है, तो सौ के बराबर कितना, तो चार से काटेंगे पच्चीस, पच्चीस इंटू पिचहत्तर कितना हो रहा है, अठारह सौ पिचहत्तर हो रहा है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो आप लोगों का बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब बन रहा है। क्लियर है क्या? ऐसे करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 28 पे नज़र डालना, करने की कोशिश करना। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, पचास हज़ार का निवेश दो वर्ष के लिए पाँच परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश करता है, है ना, तो दूसरे वर्ष के अंत में उसके क्रेडिट में यानी कि खाते में पड़ी हुई राशि कितनी होगी? पचपन हज़ार एक सौ पचपन, एक सौ पच्चीस, पचपन हज़ार छः सौ पच्चीस, पचपन हज़ार दो सौ पच्चीस या पचपन हज़ार तीन सौ पच्चीस। चेक करना है। कुल मिला के आपको ब्याज निकालना है और उस पचास हज़ार में जोड़ देना है, तो दो साल का ब्याज निकालना है पाँच परसेंट की रेट से, है ना। देखो सिंपल सा है, दो साल का ब्याज कैसे निकालते हैं दोस्तों, तो आपको पता है बहुत अच्छे से। दो साल का ब्याज हम निकालेंगे टू वन, और पचास हज़ार का पाँच परसेंट कितना होगा, पचास हज़ार का दस परसेंट पाँच हज़ार, पाँच हज़ार का आधा पच्चीस सौ, पच्चीस सौ हो गया, पच्चीस सौ का दस परसेंट ढाई सौ, ढाई सौ का आधा, ढाई सौ का आधा यानी कि एक सौ पच्चीस, बस पच्चीस सौ का डबल पाँच हज़ार और फिर ये एक सौ पच्चीस, तो पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये आपका ब्याज बनेगा। और पचास हज़ार और इसमें जोड़ दे तो पचपन हज़ार एक सौ पच्चीस क्रेडिट में पड़ी हुई राशि होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो आप लोगों का बन रहा है वो बिल्कुल सही जवाब बन रहा है। क्लियर है क्या? ऐसे करना है। क्वेश्चन नंबर 29 पे आप लोग नज़र डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 आप लोगों के सामने ये रहा, ध्यान देना। दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर चालीस रुपये है। यदि ब्याज की वार्षिक दर दस परसेंट है तो मूलधन क्या होगा? ठीक है, अंतर आपको चालीस दे रखा है तो मूलधन क्या होगा ये आपको निकालना है, अंतर वाले क्वेश्चन। ठीक है, कैसे करेंगे, करना कोशिश, सिंपल ही है क्वेश्चन तो। ठीक है, चलो देखो कैसे करेंगे। तो यहाँ पर ये चालीस रुपये अंतर है, तो अगर चालीस रुपये उसने अंतर दे रखा है तो मैं भी अगर साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर निकाल दूं तो इसके नीचे रख दूंगा। मैं अगर मूलधन नहीं दिया है तो मूलधन मैं सौ रुपये मानता हूँ। कितना मानता हूँ? मूलधन सौ रुपये अगर मैं मानता हूँ तो साधारण ब्याज क्या होगा? तो सौ रुपये पर अगर मैं दस परसेंट की रेट से दो साल तक साधारण ब्याज लगाऊं तो मेरा साधारण ब्याज बनता है दस दूना बीस रुपये।
और ये तो हो गया साधारण ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज लगाऊं तो चक्रवृद्धि ब्याज दो एक के इस ट्रिक से लगाता हूं मैं, सौ का दस परसेंट दस, दस का दस परसेंट एक, तो यहाँ बीस और यहाँ एक इक्कीस, तो चक्रवृद्धि ब्याज इक्कीस रुपये। ये बीस रुपये, ये इक्कीस रुपये, अंतर मेरा कितना है एक का, तो ये चालीस रुपये एक के बराबर। मूलधन अगर चाहिए तो सौ का गुणा चालीस गुणा सौ, यानी कि कितना आ जाएगा, चार हजार आ जाएगा। बोलो क्लियर है क्या? इस तरीके से आप लोगों को कर लेना है, बहुत आसान। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर ये समझ में आया है तो अगला क्वेश्चन जरूर आपसे बनेगा, है ना। ठीक है, देखो दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पंद्रह है, दर भी आपकी दस परसेंट है। दस परसेंट से साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर कितना आ रहा था, एक रुपये का, और ये पंद्रह रुपये के बराबर है, तो पंद्रह रुपया एक के बराबर है, तो सौ के बराबर कितना, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ। बोलो समझ में आ रहा है क्या? कुछ नहीं करना है, जो आपका अंतर दिया है पंद्रह रुपये उसके नीचे अपना अंतर लिखना है। अपना अंतर कितना आ रहा है एक का, किस रेट से, दस परसेंट की रेट से, ऐसे करना है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब ये करो जरा, क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पढ़ना ध्यान से, करने की कोशिश करना। लिखा है दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर आठ रुपये है, यदि ब्याज की वार्षिक दर चार परसेंट है तो मूलधन क्या होगा। अब एक नहीं आएगा नीचे, पिछली बार दस परसेंट था इसलिए अंतर का एक आ रहा था, लेकिन इस बार अंतर दूसरा आएगा, दो पाँच चार, इनमें से कोई नहीं। करो फटाफट से, क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करो, दिमाग लगाओ। ठीक है, चलो क्या आंसर बन रहा है देखो, ये उसने तो अंतर आठ रुपए का दिया है। ठीक है, अब आठ रुपए अपने लिए किसके बराबर है, तो मैं मूलधन सौ रुपये अगर मानता हूँ तो साधारण ब्याज क्या होगा, सौ का चार परसेंट, सौ पे चार परसेंट की रेट से दो साल का साधारण ब्याज कितना होगा मेरा, चार दुनिया आठ रुपये हो रहा है। चक्रवृद्धि ब्याज निकालूँ तो दो एक की स्पीड से, तो सौ पे चार का तो चार, चार का चार परसेंट पॉइंट सोलह, तो पॉइंट सोलह का अंतर आ रहा है, तो ये पॉइंट सोलह के बराबर है। और मूलधन अगर चाहिए तो सौ का गुणा करेंगे, पॉइंट हटाएंगे यहाँ से, दो जीरो यहाँ लगाएंगे, आठ दूनी सोलह और दो से काटेंगे तो पाँच हज़ार रुपये आ जाएगा। तो इसका सही जवाब जो आप लोगों का बनेगा वो बनेगा पाँच हज़ार रुपये। बोलो क्लियर है क्या? ऐसे करना है। तो जो अंतर वाले सवाल है वो इस तरीके से आपके बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है ना, हाँ इसके अलावा मैंने कोर्स का बता ही दिया, जो लोग चैप्टर वाइज पढ़ना चाहें ट्रिपल नाइन में अभी पूरा कोर्स मिल जाएगा मेंस का। जिन लोगों को भी ज्वाइन करना है इसमें सारे वीडियोस हैं, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। डेमो क्लास भी अवेलेबल है, वो आपको कहाँ दिखेगी तो आपको layer three education app download करना है, इस, इसके स्टोर ऑप्शन में जाना है। अभी कोर्स मात्र नौ सौ निन्यानवे में पूरी एक साल की वैलिडिटी के लिए है। ठीक है, तो जिनको भी ज्वाइन करना है वो पहले डेमो क्लास देख लेना, है ना, दो तीन वीडियो डेमो ओपन है तो वो देख लेना, समझ में आ जाए तो ज्वाइन कर लेना, लेकिन जहां समझ में आए वहां ज्वाइन करके एक बार सारे चैप्टर ज़रूर पढ़ लेना, कहीं से भी पढ़ना पर पढ़ ज़रूर लेना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 32 पर नज़र डालना, करने की कोशिश करना। तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर इकतीस रुपये है। यदि ब्याज की वार्षिक दर दस परसेंट हो तो मूलधन क्या होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। चेक करिएगा क्या आंसर आ रहा है, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, इनमें से कोई नहीं। अब ये जो पहले दो साल का अंतर था, अब तीन साल का अंतर दे रखा है, तो करना जरा क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। कोशिश करिएगा, आंसर लाइएगा सभी दोस्त, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है, चेक करना, ठीक है। तो देखो एक काम करते हैं, मैं सौ रुपये मूलधन मानता हूँ, तो साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों निकालूंगा, साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज। सौ रुपये पर अगर साधारण ब्याज निकालना हो तो सौ रुपये पर दस परसेंट की रेट से तीन साल का साधारण ब्याज कितना बनेगा, तो आपको पता है तीस रुपये बनेगा। तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो थ्री थ्री वन हम करते हैं, सौ का दस परसेंट दस, दस का दस परसेंट एक, एक का दस परसेंट पॉइंट वन, तो यहाँ बनेगा दस तिया तीस, ये तीन एकम तीन और ये पॉइंट वन, तो ये बनेगा तैंतीस पॉइंट वन रुपये। यहाँ तीस रुपये हैं, यहाँ तैंतीस पॉइंट वन है, तो थ्री पॉइंट वन का अंतर है। उसका अंतर कितना है इकतीस, तो वो जो इकतीस अंतर है वो थ्री पॉइंट वन के बराबर है। और आपसे पूछा है मूलधन क्या होगा, तो सौ का गुणा पॉइंट हटेगा यहाँ से, तो यहाँ जीरो लग जाएगी, इकतीस इकतीस तो हज़ार आएगा, तो इनमें से कोई नहीं इसका सही जवाब होगा। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोगों का बन जाएगा इकत इनमें से कोई नहीं, एक हज़ार इसका सही जवाब बन जाएगा। बोलो क्लियर है क्या? ऐसे आप लोगों को करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे नजर डालना, करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या कह रहा है, वैसा ही क्वेश्चन है अंतर वाला। तो दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर सात सौ अड़सठ रुपये है। यदि ब्याज की वार्षिक दर आठ परसेंट है तो मूलधन क्या होगा, एक लाख दस हजार, एक लाख, एक लाख बीस हजार, एक लाख सत्तर हजार, ठीक है। तो ये सात सौ अड़सठ अंतर है, तो आपको क्या करना है, सात सौ अड़सठ के नीचे ही सात सौ अड़सठ के हिसाब से अपना भी अंतर बनाना है और वो सात सौ अड़सठ के नीचे रखना है और गुणा उसका करना है जो पूछा है, मूलधन पूछा है तो मूलधन का गुणा यहाँ पर आपको करना है, ठीक है। ऐसे चलिए आ रहा है क्या आंसर? ठीक है, चलिए आ गया होगा, एक लाख बीस हजार आ रहा है, ठीक है। देखो ये सात सौ अड़सठ उसका अंतर है, हम भी अंतर निकालेंगे कैसे, तो मूलधन हम सौ रुपये मान लेते हैं। सौ पे अगर मैं साधारण ब्याज लगाऊं आठ परसेंट की रेट से, दो साल का साधारण ब्याज मेरा कितना बनेगा, आठ दूनी सोलह बनेगा, और उसका भी चक्रवृद्धि ब्याज दो एक के हिसाब से सौ का आठ परसेंट तो आठ होता है, आठ का आठ परसेंट पॉइंट चौंसठ होता है, है ना। तो ये हो जाएगा सोलह और ये पॉइंट चौसठ, तो पॉइंट चौसठ का अंतर है, तो पॉइंट चौसठ के बराबर है ये। गुणा मूलधन पूछा है तो सौ का गुणा करेंगे, यहाँ से पॉइंट हटेगा, यहाँ दो जीरो लगेगी, आठ आठ चौसठ, आठ नम बहत्तर, चार बचा आठ छंग अड़तालीस, आठ से करेंगे बारह बार, बारह गुणित तो एक लाख बीस हजार आपका मूलधन बन जाएगा। बोलो क्लियर हो रहा है क्या? तो अंतर वाले क्वेश्चन को ऐसे करना है, चाहे दो साल का अंतर हो, तीन साल का अंतर हो, इस तरीके से करना है, ठीक है। चलिए अभी आ, आगे और क्वेश्चन करते हैं। मैं एक क्वेश्चन होमवर्क में दे रहा हूं आपको कि आ, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का जो अंतर है वो है आपका पंद्रह पॉइंट पच्चीस रुपये। कितना है? पंद्रह पॉइंट पच्चीस। और कितने साल का अंतर है ये? तीन वर्ष का अंतर है। और रेट कितनी है? तो रेट आपकी पाँच परसेंट। तो पाँच परसेंट की दर से साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पंद्रह पॉइंट पच्चीस रुपये है। और समय अगर तीन वर्ष है तो आपको बताना है कि वो मूलधन क्या है जिस पर ये ब्याज लगाने पर ये अंतर मिल रहा है। ये आपका क्वेश्चन है होमवर्क का। कल भी एक होमवर्क का क्वेश्चन दिया था, किसी का आंसर नहीं आ पाया था। आज देखते हैं कितने दोस्तों का आंसर बनता है, चेक करके बताना मुझे अगर ये सब समझ में आ रहा है तो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर करते हैं। देखना समझना करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर नज़र डालना, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है। <clears throat> लिखा है मेरे दोस्तों, दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर अड़तालीस रुपये है। यदि ब्याज की वार्षिक दर बीस परसेंट हो तो मूलधन क्या होगा? एक हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये या दो हज़ार रुपये। कोशिश करना आंसर लाना, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। कोशिश करना सभी दोस्त, ठीक है। वो का वही है, बीस परसेंट के हिसाब से क्या अंतर आएगा तो आप खुद समझना। उसने तो अड़तालीस रुपये अंतर दे दिया है, कोई बात नहीं, हम भी अंतर निकालेंगे। पहले मूलधन सौ रुपये मान लेते हैं, साधारण ब्याज निकालना हो तो सौ पे बीस परसेंट की रेट से दो साल का साधारण ब्याज कितना बनेगा अपना, सौ से सौ खत्म तो बीस दूना चालीस रुपये अपना साधारण ब्याज बन रहा है। चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालते हैं? टू वन से, तो सौ का बीस परसेंट तो बीस, बीस का बीस परसेंट चार, तो चालीस और चार, चक्रवृद्धि ब्याज चौवालीस रुपये बन रहा है। अपना अंतर कितना आ रहा है? चार रुपये का। ये अड़तालीस चार के बराबर तो सौ के बराबर कितना, यही पूछा है उसने। चार से करेंगे तो बारह, बारह गुणित सौ यानी कि बारह सौ रुपये मूलधन हो जाएगा। तो इसका सही जवाब जो आप लोगों का बनेगा वो बनेगा बारह सौ। क्लियर है क्या? ऐसे करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे नजर डालना, करने की कोशिश करना क्या आंसर इसका बनेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कह रहा है कि दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर छियासी पॉइंट चालीस है। यदि ब्याज की वार्षिक दर बारह परसेंट हो तो मूलधन क्या होगा ये बताना है। आठ हज़ार, आठ हज़ार छः सौ चालीस, पाँच हज़ार छः सौ या छः हज़ार। चेक करो सभी दोस्त क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करना आंसर लाना।
ठीक है, चलो कर लिया होगा आप लोगों ने। देखो उसने अंतर कितना दे रखा है, छियासी पॉइंट चालीस, तो छियासी पॉइंट चालीस और बारह परसेंट का उसने दर दे रखी, तो हम सौ रुपये मूलधन अगर मानते हैं तो सौ पे अगर हम बारह परसेंट की रेट से दो साल तक साधारण ब्याज लगाएं तो अपने को पता चल रहा है कि साधारण ब्याज तो चौबीस रुपये है। चक्रवृद्धि ब्याज लगाएं तो दो एक लगाएंगे तो सौ का बारह परसेंट बारह, बारह का बारह परसेंट वन पॉइंट फोर फोर, तो अंतर वन पॉइंट फोर फोर का आ रहा है। गुणा क्या करेंगे, मूलधन पूछा है तो सौ का गुणा, बस यहाँ से पॉइंट हटेगा, पॉइंट से पॉइंट खत्म। बारह से करेंगे बारह सात चौरासी, फिर दो बचा बारह दूना चौबीस, बारह से बारह बार, बारह से करेंगे बारह छंग बहत्तर, तो गुणा करेंगे छः सौ, छः हज़ार, सॉरी, है ना। क्या आंसर आएगा इसका, छः हज़ार आ जाएगा, क्योंकि एक जीरो और थी यहाँ पे, ठीक है। तो साठ गुणित सौ यानी कि मूलधन आपका क्या हो जाएगा, छः हज़ार रुपये हो जाएगा। ऐसे आप लोगों को करना है, ठीक है। तो ये आपके अंतर वाले क्वेश्चन थे, इस तरीके से हम लोग करेंगे। कल हम लोग कोई नया चैप्टर लेंगे। बाकी आज के लिए इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिन लोगों को सारे चैप्टर पढ़ना है वो layer three education app download करें। Layer 3 Education app आप डाउनलोड करें, उस ऐप में आपको है ना पूरा कोर्स मिल जाएगा VARG2MAINS के लिए, ठीक है। फीस नौ सौ निन्यानवे है, बहुत ही शानदार है, है ना। आप लोग एक बार वीडियो क्लास या डेमो क्लास ज़रूर देखिएगा। अगर ये समझ में आ रहा है तो आप पूरा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। Thank you so much दोस्तों पूरी क्लास देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ आप लोग ऐसे ही मेहनत करते रहें, आपका जल्दी सिलेक्शन हो और आप अपने सपनों को साकार करें। चलिए थैंक यू सो मच दोस्तों, गुड नाइट, धन्यवाद।